मंत्रा आयुर्वेदिक फेस क्रीम ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक औषधि है।
पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा हर रोग दफा।
Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate
नमस्कार, रात के नौ बज चुके हैं। मैं हूँ श्रेय शुक्ला, Satyamev Jayate में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आँखों में पानी रखो और होठों पे चिंगारी रखो, जिंदा रहना है तो तरकीबें बहुत सारी रखो। जी हाँ, अगर जिंदा रहना है और जिस तरह के हालात हैं वहाँ जिंदा रहना है तो बहुत सारी तरकीबें होनी चाहिए। तरकीबों का अर्थ ये नहीं है कि हम जुगाड़ की बात करने लगे, हम गलत रास्तों की बात करने लगे, लेकिन तरकीबों का मतलब यह है कि अपनी बुद्धिमत्ता, अपने दिमाग का इस्तेमाल करें, क्योंकि यहाँ संघर्ष बहुत है। 132 करोड़ लोगों के बीच में रहकर हमें आगे बढ़ना है, देश के लिए बहुत कुछ करना है। एक ऐसा चैलेंज है, एक ऐसी चुनौती है जो रोज़ हमको ये बताती है, ये समझाती है और ये तय करवाती है कि अगर आगे निकलना है तो बहुत मादा होना चाहिए, शरीर में ही नहीं, यहाँ पर जहन में, जिगर में बहुत मादा चाहिए। और उस मादे को ताकत देने के लिए हमको हमेशा सच का साथ देना पड़ेगा। और जब सच का साथ देना पड़ेगा तो फिर कुछ कांटे भी आएँगे, कुछ उलझने भी आएँगी, कुछ ऐसे लोग भी आपके रास्ते में आएँगे जो आपको डीरेल करने की कोशिश करेंगे, कुछ सुविधाएँ भी मिलेंगी और जो लगेगा कि ये जो हमने संघर्षों की मुट्ठियाँ बांधी हैं वो सुविधाओं के आगे खुल ना जाए। लेकिन हमें सच को अपने साथ लेकर चलना है, सच के साथ अहद करना है, सच को अपना साथी बना लेना है, तभी हम कह पाएँगे Satyamev Jayate. और होठों पर जो चिंगारी होगी वो एक ऐसे जलजले और वलवले को लेकर आएगी जो सदियों तक याद रखा जाएगा। ये आप विश्वास रखिए। इसलिए मन को कभी भारी नहीं करना चाहिए। मन जब भारी हो तो दुगनी ताकत से पीछे जाइए, जैसे शेर जाता है जब उसको शिकार करना होता है, और फिर छलांग लगाइए, फिर आप देखिए कि आप क्या कर सकते हैं। और रोज बोलिए Satyamev Jayate.
शहर से लेकर गाँव तक बिजली कटौती से हाहाकार, गर्मी में घंटों बिजली कटने से लोग हलकान, 24 घंटे सप्लाई के हक से क्यों महरूम हो रहे हैं लोग? क्या पावर कंपनियाँ कर रही हैं बदमाशी? सियासत में वायदे किए जाते हैं, जुमलेबाजी की जाती है, एक दूसरे की विरोधी पार्टियों पर आरोप लगाकर चुटकी भी ली जाती है। ये सब कोशिशें होती हैं और इन सब में जनता को बयानबाजी से मजा तो आता है, लेकिन आखिर में पिसती जनता ही है। यूपी विधानसभा में चुनाव में कोई नंगे तारों की बात कर रहा था तो कोई कह रहा था कि बिजली तारों पर कपड़े सुखा सकते हैं, लेकिन ना तो बिजली सरकार ने और ना ही मौजूदा सरकार ने बिजली व्यवस्था को दुरुस्त करा अभी तक। उसका असर यह है कि जिला मुख्यालयों पर 24 घंटे, तहसीलों पर 20 घंटे और गाँव में 18 घंटे बिजली देने की जो सरकारी घोषणा थी, सरकारी वायदा था, वो धाराशाही हो रहा है। प्रदेश में बिजली कटौती चरम पर है। 45 डिग्री के टॉर्चर में जनता पर ये एक और टॉर्चर है। बिजली के बिल में देरी हो तो ग्राहकों पर सरचार्ज लग जाता है। बिजली आए या ना आए, बत्ती जले या ना जले, बिजली विभाग फिक्स्ड चार्ज जरूर लेगा। आपका पंखा भले ही ना चले, हर महीने आपके घर पर बिल जरूर पहुंचेगा। सवाल है कि जब बिजली आज की बुनियादी जरूरत बन चुकी है तो क्या नहीं लोगों को 24 घंटे बिजली मिलनी चाहिए? अगर आज कॉल ड्रॉप पर जुर्माना लगाने की बात की जा रही है तो कि फिर पावर ट्रिप पर, पावर कंपनियों पर जुर्माना क्यों नहीं लगना चाहिए? शिकायतें ना सुनने और उनका निस्तारण न करने के लिए क्यों नहीं पावर कंपनियों की रेटिंग तय की जाए? ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब हमको सरकारों से लेना होगा, क्योंकि सरकारें यही वायदे करके आती हैं और यही बताती हैं कि हम आपको जो आपकी मूलभूत सुविधाएँ हैं वो देंगे। लेकिन अब तो लगता है कि जैसे फिलोसफिकल हो जाना पड़ेगा, दार्शनिक हो जाना पड़ेगा, क्योंकि हम सुनते सुनते थक गए हैं कि पिछली सरकार ने कुछ नहीं किया था, अब की हमारी सरकार करेगी। लगता है कि हम शायर हो जाएँ, लगता है कि हम बिजली के साथ शायरी करने लगे, लगता है कि हम बोलें कि बिजली तुम आई हो तो अब जाना नहीं, क्योंकि बड़ी मुश्किल से आई हो। बिजली तुमको पाने के लिए मैंने इंजीनियर के बहुत चक्कर काटे हैं, बिजली तुम आना आना ज़रूर आना, पर जाना नहीं, क्योंकि उस बिजली में हमारे बहुत सारे छोटे-छोटे से सुख छुपे हुए हैं। क्या सुख हैं कि जब हम बाहर लू और थपेड़े से घर पे आते हैं तो कम से कम अगर पंखा चल रहा होता है तो कुछ हमको सुकून मिलता है। बच्चे जब हमारे बोर्ड की परीक्षाएँ दे रहे होते हैं और जब बिजली नहीं रहती है, बिजली चली जाती है, तब भी तुम्हारी बहुत याद आती है। तो लगता है कि शायराना अंदाज सिखाने के लिए ये लोग ऐसे हमसे आंख मिचौली खेल रहे हैं, लेकिन आंख मिचौली तो खेल रहे हैं और ये भी बता रहे हैं कि वो हमारी ज़रूरतों के लिए कितना संजीदा हैं। मुझे दुष्यंत कुमार का एक शेर याद आ रहा है कि कहाँ तो चरागा तय था हर एक घर के लिए, कहाँ चराग नहीं मयस्सर पूरे शहर के लिए। और सच्चाई भी यही है कि पूरे शहर के लिए चराग मयस्सर नहीं है। सपने तो हमें दिखाए गए थे, सपने तो हमें ये बताए गए थे कि हम देश में सब जगह बिजली देंगे, सब जगह रोशनी होगी। कई जगह पोल गड़े हमें मुंह चिढ़ाते हैं, कई जगह तार लगे हुए हैं जो हमें बताते हैं कि हम अभी सिर्फ इन तारों में उलझे हुए हैं। मेंटेनेंस की पोल खुली हुई है। गर्मी में बेहतर बिजली आपूर्ति के लिए सर्दी भर मेंटेनेंस किया गया। इसी मेंटेनेंस के नाम पर बिजली कटौती चलती रही। इसी जर्जर व्यवस्था से आंधी में सप्लाई बाधित होने लगी है। शहर में हर मोहल्ले में चार से दस घंटे तक की बिजली कटौती हो रही है। लखनऊ में रह रहकर यार यानी कि राजधानी है, तीन से चार घंटे की कटौती हो रही है। कुछ इलाकों में ट्रांसफार्मर खराब होते हैं, वहां बिजली दो दो दिन तक नहीं आती, जबकि चौबीस घंटे ट्रांसफार्मर बदलने का नियम है, यानी चौबीस घंटे में ट्रांसफार्मर बदल जाना चाहिए। गोरखपुर में तार बिछाने के नाम पर कटौती चल रही है। सात से नौ घंटे तक की बिजली की कटौती से लोग परेशान हैं। गाजियाबाद में चार से आठ घंटे तक की कटौती हो रही है। झांसी में छह से सात घंटे तक की कटौती हो रही है। यही कहानी हर शहर की है। अब नो ट्रिपिंग जोन में भी कटौती, जहां पर ये वो शहर हैं जिनको वीआईपी शहर का दर्जा दिया गया है और ये कहा गया है कि यहां पर कोई ट्रिप नहीं होगी, लेकिन प्रदेश के छह शहरों में बिजली कटौती नहीं होनी चाहिए थी, ये बताया गया था, ये फाइलों में तय किया गया था, लेकिन हकीकत फाइलों से कोसों दूर है। इसमें लखनऊ, गाजियाबाद, वाराणसी, आगरा शामिल हैं। इसके अलावा इलाहाबाद और कानपुर भी शामिल हैं। इन छह शहरों में नो ट्रिपिंग जोन की श्रेणी में इनको रखा गया है। यहाँ फॉल्ट और ट्रिपिंग के कारण बिजली कटौती नहीं होगी। छह शहरों में लाइन लॉस कम हुआ है। वहीं बिजली चोरी रोकने के लिए छह शहर सबसे आगे रहे। रैंकिंग में सुधार की वजह से नो ट्रिपिंग जोन में रखा गया। कागज में कटौती के घंटे कम हुए। बिजली विभाग के मुताबिक राज्य में बिजली कटौती के औसत घंटे कम हुए। एक साल पहले ग्यारह दशमलव पाँच घंटे कटौती होती थी, जो अब औसतन आठ घंटे है। प्रदेश में बड़े शहरों में एक दिन में औसतन पंद्रह बार ट्रिपिंग होती थी, जबकि बड़े शहरों में ट्रिपिंग का औसत नौ है। राजधानी के बावजूद लखनऊ में तीन दशमलव एक आठ घंटे तक की बिजली कटौती हो रही है। ये एवरेज है, लेकिन कई इलाके लखनऊ में ऐसे हैं जहां पर ये कटौती ज्यादा है और कब बिजली चली जाएगी हमें पता भी नहीं चलता है। अब मैं पूरे प्रदेश का आज हमने सर्वेक्षण किया, पूरे प्रदेश के लोगों की राय जानी, पूरे प्रदेश के लोगों की दिक्कत जानी, तो हमने सोचा कि आपको भी दिखाएं कि क्या तस्वीर है पूरे प्रदेश की। और पहले मैं आपको दिखाता हूं कि आगरा और कानपुर के लोग क्या कहते हैं जो नो ट्रिपिंग जोन में रखे गए हैं, ये वो शहर हैं।
जिस दिन तूफान आया था उस दिन से बिल्कुल भी लाइट नहीं आ रही है। यहाँ पे पानी के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान है और बच्चे भी गर्मी के मारे बहुत परेशान हैं। ना ही तो पानी मिलता है और ना ही हवा करने के लिए कुछ है। अगर आप इस इस तरीके से हमारे घर कुछ मदद कर सकते हैं तो आप हमारी मदद। अधिकारियों ने कुछ नहीं किया, यहाँ पे आते हैं, देख के चले जाते हैं।
आ नहीं रही है, पानी आ नहीं रहा है, जनता परेशान है, कूड़ों के ढेर लगे हुए हैं, गंदगी बहुत हो रही है। सरकार बहुत निकम सरकार बहुत निकम्मी है, जनता का बिल्कुल ध्यान नहीं रखती है, जनता आंसू असर हो रही है। क्या किया जाए? क्यों नहीं चार चार घंटे के लिए लाइट जाती है, इतनी परेशानी है जनता उठा रही है, क्या करे?
आ रही नहीं है आठ आठ घंटे और हम गर्मी में मर रहे हैं पब्लिक।
दुकानें जो हैं बिजली कटौती के कारण बंद की गई हैं, जो कि बिजली ऐसे आ रही है जैसे कि दवा के डोज के कारण दो घंटे सुबह दो घंटे शाम, पता ही नहीं लगता कि कब आ रही है कब जाना है। और जिस कारण व्यापार मंडल ने इसके लिए आह्वान किया है कि बंदी की घोषणा की गई है, जिसमें सब दुकानदारों ने इसमें सहयोग किया है और आज आप देख सकते हैं कि सब दुकानें आज बंदी पे हैं।
कानपुर शहर का दुर्भाग्य है कि इतना ज़्यादा रेवेन्यू देने के बाद भी शहर को बिजली पानी उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। कटौती इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि लोगों की रात रात की नींद।
तो ये थी कानपुर और आगरा के लोगों की समस्या, दिक्कत और दर्द, ये आपने सुना। और आप अभी आप नीचे देख सकते होंगे मेरे टीवी स्क्रीन पर अलग-अलग तरह से अलग-अलग लोगों के रिएक्शन आ रहे हैं और सबका यही कहना है कि हम बिजली कटौती से परेशान हैं। नीचे जो आप देख रहे हैं वो हमें, हमने एक व्हाट्सएप का नंबर दिया था, जो हम अभी फिर से आपको वो व्हाट्सएप का नंबर दे-, देंगे, जिसके ज़रिए आप ये हम तक पहुंचा सकते हैं ताकि हम भी सरकार को बता सकें कि ये जो, म, दिक्कत है ये पूरे Uttar Pradesh में है, इसको देखा जाए। अब हरदोई के एक दर्शक हैं जो कि कह रहे हैं कि जेई हमारी बात नहीं सुनते, दो महीने से पूरा गांव अंधेरे में। आप सोचिए कितनी दिक्कत हो-, होती है। तो ये नंबर्स हम आपको और देंगे। और और रियलिटी में अगर हम बात करें तो रियलिटी हमारी कुछ और कहती है। ये बताती है कि जो सरकार ने जो नियम कायदे कानून बना रखे हैं वो सुनने में तो अच्छे लगते हैं लेकिन दिख नहीं रहे। योगी सरकार का वादा है कि जिला मुख्यालयों में 24 घंटे, तहसीलों को 20 घंटे बिजली सप्लाई मिलेगी, गांव को 18 घंटे बिजली आपूर्ति मिलेगी। बिजली के लिए टोल फ्री नंबर 1912 पर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। शहरी क्षेत्र में अधिकतम 24 घंटे में ट्रांसफार्मर बदलने का दावा किया जाता है, व्यवस्था होने का दावा किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्र में 48 घंटे में ट्रांसफार्मर बदलने का दावा किया जाता है। बिजली में यूपी का हाल, फिलहाल बिजली जो ज़रूरत है वो 15,000 मेगावाट की ज़रूरत है। ये 15,000 से 19,000 के बीच में जाती है जैसे जैसे बिजली, जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है। गर्मियों में 18 से 19,000 मेगावाट तक पहुंच जाती है। सरकारी ताप और पन बिजली से 4 से 5 मेगावाट हज़ार मेगावाट बिजली पैदा होती है। प्राइवेट बिजली घरों का उत्पादन भी 5,000 के आसपास है। केंद्र सरकार के बिजली घरों में यूपी का कोटा करीब 6,000 मेगावाट का है, जिससे उसे करीब 5,000 मेगावाट बिजली मिल रही है। इस तरह यूपी के पास करीब 14,500 मेगावाट बिजली का प्रबंध है। यूपीपीसीएल करीब 3,000 मेगावाट बिजली खरीदती है। अब इतनी बिजली की ज़रूरत है, यानी कि पहले ही हमारे पास शॉर्टेज है और उस शॉर्टेज के बीच में जो बिजली की जो सप्लाई है उस सप्लाई को नियमित करने के कोई ब्लूप्रिंट नहीं बनाया है अभी तक। तमाम वायदे किए गए हैं और उन वायदों पे कभी भी ये जो सरकारी महकमे हैं ये खरे नहीं उतरे हैं। हम लोग सालों से सुनते आए हैं, सालों साल हो गए कि यहाँ की बिजली व्यवस्था सुधरेगी। पिछली सरकार आती है वो पिछली सरकार पे ठीकरा फोड़ देती है, पिछली सरकार आती है वो उससे पिछली सरकार का के ठीकरा फोड़ देती है, लेकिन होता कुछ नहीं है। अब होता इसलिए कुछ नहीं है क्योंकि बिजली पर सरकारी जो बकाया है, सरकारी विभागों पर बकाया बिजली बिल के मामले में यूपी नंबर वन पर है। सरकारी विभागों में दस हजार सात सौ सत्तावन करोड़ रुपए का बिल बाकी है। ये हमारे आप के लोगों ने बाकी नहीं किया, ये विभागों ने बाकी किया है जो कि सरकारी महकमे है। ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा ने माना कि बकाये का ग्राफ लगातार बढ़ा है। इकतीस मार्च 2017 तक सरकारी विभागों पर आठ हजार आठ सौ तिरपन करोड़ रुपए का बकाया था। इकतीस मार्च 2018 तक बकाया राशि में करीब 2000 करोड़ का इजाफा हुआ। चरणबद्ध तरीके से सरकारी विभागों का बकाया बिल भरा जा रहा है। ऊर्जा मंत्री ने साल भर में बकाया बिल भरे जाने का भरोसा दिया। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में पिछले महीने बैठक भी हो चुकी है। अब मैं आपको इलाहाबाद के जो लोग हैं उनकी दिक्कत, उनकी परेशानी और बिजली के बारे में वो क्या सोचते हैं मैं आपको दिखाता हूं। तब आप जानिएगा कि आगरा, कानपुर से लेकर अब इलाहाबाद में बिजली का क्या हाल है।
बिजली की स्थिति बहुत ख़राब है। कल रात को जो 10 बजे से लाइट गई है, फ़ोन करते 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 परेशान हो गए। एक बजे, डेढ़ बजे लाइट आई है। और फ़ोन इंगेज करके रख देते हैं, कोई उठाने वाला नहीं, कोई कुछ नहीं है। अब कटौती तो बेतहाशा कटौती हो रही है।
बिजली कटौती, बिजली आ कितनी रही ये देखना है। दस मिनट देते हैं, आधा घंटा काट देते हैं, एक घंटा काट देते हैं। बुरा हाल है, क्या मतलब क्या हो रहा है हमको समझ में नहीं आ रहा। ऊपर से तो ईश्वरी then, हम ऊपर तो कुछ कह ही नहीं सकते, प्रार्थना कर सकते हैं। और नीचे वालों को क्या हो रहा है? विकास और वो क्या बोलते हैं कि इसको जो बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, तार काट रहे हैं, तार बना रहे हैं, क्या कर क्या रहे हैं?
की स्थिति इलाहाबाद में बहुत ख़राब है। अरे पाँच पाँच घंटे छः छः घंटे दिन में भी रात में भी कटौती हो रही है, जिससे हर आदमी त्रस्त है, बच्चों से लेके बड़े बुजुर्ग सभी जो है परेशान है।
बहुत ज़्यादा कटौती हो रही है और इतनी गर्म पड़ रही है कि ज़रा सा भी अगर घर पे भी बैठते हैं और बिजली तुरंत मतलब पाँच पाँच छः छः घंटे कट रही है, ना रात में आदमी सो पा रहा है, ना दिन में चैन मिल पा रहा है और उससे व्यापार पे भी असर पड़ता है।
तो आपने देखा कि इलाहाबाद का क्या हाल है, इलाहाबाद का भी कमोबेश वही हाल है। और एक जो हमने व्हाट्सएप नंबर जो दिया था जिसमें बताया था कि आप इस व्हाट्सएप नंबर पर अपनी दिक्कत को बता सकते हैं और हम उस दिक्कत को उठाएंगे अपने चैनल के माध्यम से, ताकि जो बिजली विभाग है उसकी आंखें खुलें और उसके अंदर भी थोड़ा सा करंट आए और वो लोगों के दर्द को समझे। हरदोई से एक दर्शक ने लिखा है ट्वीट, जो हमारा व्हाट्सएप है उसमें, इनका गांव है घटकना सब स्टेशन, सांडी, जिला हरदोई। मैं दोबारा पढ़ूंगा, हरदोई के एक दर्शक ने लिखा है, घटकना सब स्टेशन है, सांडी, जिला हरदोई की बिजली पावर हाउस के जेई हैं, उन्होंने तुगलकी फरमान से पूरे गांव की बिजली काट दी है। ये अगर ऊर्जा मंत्री अगर इसको सुन रहे हो, सरकार का कोई नुमाइंदा बड़ा सुन रहा हो, तो वो ध्यान से इसको सुने और इसको लिख भी ले कि वहाँ के जो जेई साहब हैं उन्होंने पूरे गांव की बिजली काट दी है। कारण ये बताया कि बिजली का बिल जमा नहीं है, ना किसी का बिल दिया गया, ना कैंप लगाया गया, दो महीने से ज़्यादा हो गए हैं, यानी कि करीब उनका कहना है कि दो महीने से पूरा गांव अंधेरे में डूबा हुआ है। और ये जो जीमेल एक एड्रेस है उस एड्रेस पर उन्होंने शिकायत भी की, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। उन्नाव से एक दर्शक ने लिखा है कि उन्नाव के देवगांव सफरपुर में पंद्रह सालों से बिजली नहीं आई है, पचास से ज़्यादा शिकायतें की जा चुकी हैं लेकिन कुछ नहीं हुआ। रायबरेली में डलमऊ के गांव थुल रई से देवेश शर्मा ने लिखा है कि हमारे यहाँ दीना यादव हैं, उन्होंने करीब एक साल पहले कनेक्शन कराया था, आज तक उनके घर पे बिजली नहीं आई, मगर बिल हर महीने बढ़ता जा रहा है। हापुड़ के दोतई गांव में मजहर ने लिखा है कि पाँच दिनों से हमारे गांव में बिजली नहीं आ रही है, रमज़ान में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसी तरह से पीलीभीत से एक दर्शक ने लिखा है कि तहसील अमरिया में लगातार बिजली की कटौती हो रही है, गर्मी से जीना दुश्वार हो चुका है, मुश्किल से मुश्किल चार घंटे बिजली आ रही है। अब बिजली की समस्या आपने सुनी और आपने देखा कि अभी हम लोगों ने जैसे ही व्हाट्सएप का नंबर दिया उसके बाद तमाम लोगों को दिक्कत शिकायतें आ रही हैं। शायद जो अफसर हैं उनको लगता होगा कि ये शिकायतें तो आएंगी क्योंकि इतना बड़ा प्रदेश है, इतनी बड़ी दिक्कत है और कैसे हम भरपाई करें। तमाम जो रीजंस होते हैं, रीजंस बताने के लिए बहुत सारे हैं, लेकिन उनको ठीक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं समझता है। और इस तरह की परेशानियां कि एक साल पहले बिजली का कनेक्शन दिया गया था और आज तक उसको बिजली नहीं मिली है, और अब जब बिजली नहीं मिली है तो उसमें गलती किसकी है? उसकी जिसने बिजली के लिए अप्लाई किया था उसकी गलती है, उस विभाग की गलती है, या फिर उस आदमी की किस्मत ऐसी है कि उसने ऐसी जगह पे क्यों वो पैदा हुआ कि उसको उस जगह पर बिजली ना मिलनी चाहिए थी, उसको किसी अच्छी जगह पैदा होना चाहिए था। अब फिर सवाल वही उठता है कि हम आखिरकार क्यों सो रहे हैं? क्यों नहीं ऐसे अधिकारियों के ऊपर भी जुर्माना लगाया जाता? क्यों नहीं हम उस विभाग के ऊपर जुर्माना लगाते? क्यों नहीं अगर हमारे यहाँ बेवजह बिजली काटती है, गर्मी में परेशानी होती है, तो उसकी जो दायित्व है, उसका दायित्व वो किस पे सौंपा जाए? किसी पे नहीं। बस कह दिया जाए कि बिजली की बड़ी दिक्कत है, हम काम कर रहे हैं, काम करते रहे करते रहे करते रहे, लेकिन आज तक हम लोग बिजली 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 करते आ रहे हैं। तमाम जगह पर हम परेशान हो रहे हैं, पूरे प्रदेश में इसी तरह का हाल है। सरकार थोड़ी सी जगह, ऊर्जा मंत्री थोड़ा सा अपने प्लानिंग को बड़ा करें और अच्छे अधिकारियों को पोस्ट करें और जो इस तरह के नाकारा और निकम्मे अधिकारी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करें। अब बढ़ते हैं रियल हीरोज की तरफ। पिता के घर में लाश पड़ी थी और बेटा अपने पिता को दिए वायदे को पूरा कर रहा था। ऐसे हालात में लोग टूट जाते हैं और अनमोल एग्जामिनेशन सेंटर में अपना फर्ज निभा रहा था। हालात का बहाना बनाकर भविष्य चौपट करने वाले छात्रों के लिए अनमोल आज किसी रियल हीरो से कम नहीं है। देखिए स्पेशल रिपोर्ट।
सीएमएस के संस्थापक जगदीश गांधी के साथ खड़ा लड़का वो अनमोल रत्न है जिसने न सिर्फ जिंदगी की गणित को उलझने से बचाया, बल्कि डिप्रेशन में आने वाले छात्रों के लिए मिसाल भी बन गया। अनमोल श्रीवास्तव वो परीक्षार्थी है जिन्होंने बारहवीं बोर्ड की गणित में 100 में 100 फीसदी अंक हासिल करके मिसाल बने। इसने ये अंक उस हालात में पाए हैं जब डिप्रेशन में आकर लड़के परीक्षा छोड़ देते हैं। जिस दिन गणित का पेपर था, उस दिन अनमोल के पिता की लाश घर में रखी थी और बेटा पिता की अंतिम इच्छा परीक्षा केंद्र में पूरी कर रहा था। अनमोल ने पिता की न सिर्फ अंतिम इच्छा पूरी की, बल्कि मैथ्स में 100 फीसदी अंक हासिल किए। यही नहीं, उसके दूसरे दिन अंग्रेजी के पेपर में भी सत्तानबे प्रतिशत मार्क्स हासिल किए। इसी लगन को देखकर जगदीश गांधी ने अनमोल को एक लाख रुपए का चेक देकर उसकी मेहनत का सम्मान किया।
उनके पिता की इच्छा थी, उनको मन में था कि मैं शायद अब जीवित नहीं रहूँगा, और थोड़ी देर पहले ही उन्होंने कहा, और उसके बाद उनकी डेथ हो गई। और जब बच्चा तो टूट चुका था, तो ये बच्चे की मनस्थिति ऐसी नहीं थी कि हाथ पैर ठंडे पड़ गए थे, इसमें जरा भी दम नहीं रह गया था कि इम्तहान दे सोच ही नहीं सकता। लेकिन जब इसने माँ ने कहा कि तुम्हारे पिताजी की इच्छा है, तो उसके पिता की इच्छा की पूर्ति के लिए ये इम्तहान देने चला गया और जाके उसने सौ में सौ नंबर लाए।
ऐसे हालात में इक्वेशन तो दूर, पेपर देना भी याद नहीं रहता, लेकिन अनमोल ने जिस हौसले के साथ परीक्षा दी वो काबिले तारीफ है। परिस्थितियों के आगे हार नहीं मानने वाले अनमोल वास्तव में रियल हीरो हैं। ऐसे अनमोल रत्न को Bharat Samachar सलाम करता है। Satyamev Jayate के लिए लखनऊ से अरशद रजा की रिपोर्ट।
तो आपने देखा कि किस तरह की मिसाल इन्होंने पेश की है और इस तरह की मिसाल बहुत कम देखने को मिलती है कि घर में इतनी बड़ी त्रासदी हो, इतनी बड़ी ट्रेजेडी हो, उसके बाद भी वो अपने काम को अंजाम देने में लगे रहे हो। देखने में तो बहुत लगता है कि हाँ अच्छा काम किया, लेकिन आप सिर्फ सोचिए कि अगर हम उसकी जगह हों तो हम क्या करेंगे, हम टूट के बिखर जाएँगे। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो त्रासदी आने पर, कष्ट आने पर और मजबूत हो जाते हैं और वो अपने फर्ज के लिए और पक्के हो जाते हैं। ये हमें बहुत कुछ सिखा के जाता है। और शायद ये जो आज की कहानी है, अगर बिजली विभाग के कर्मचारी सुन रहे हों, वहाँ के बड़े-बड़े जो अधिकारी हैं वो सुन रहे हों, वो थोड़ा सा अपनी नीयत में बदलाव लाएं, क्योंकि सरकार ने तो आपको एक योजना दे दी, सरकार ने तो कह दिया कि आपको 24 घंटे के अंदर ट्रांसफार्मर बदलना है, लेकिन आपको उसको बदलना भी है।
और वो बदलाव तब आएगा जब आपको लगेगा कि हाँ, अगर मेरे घर में ऐसा होता तो कैसा होता। और सरकार को भी थोड़ा सख्त होने की ज़रूरत है, क्योंकि कभी-कभी सख्ती ज़रूरी होती है। रामायण में भी लिखा है कि विनय न मानत जलधि जड़, गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब, भय बिन होई न प्रीत। तो अगर राम राज्य की परिकल्पना कर रहे हैं तो आपको कभी-कभी राम की बात भी माननी चाहिए। और वैसे भी योगी सरकार है तो योगी सरकार तो कहते हैं कि राम राज्य वो लाना चाहते हैं। आज के लिए इतना ही, मुझे दी, दीजिए इजाज़त, बने रहिए आप Bharat Samachar के साथ। और अगर आप अपना फीडबैक भेजना चाहते हैं तो फेसबुक, जीमेल और ट्विटर जो नीचे एड्रेस है उस पर आप अपना फीडबैक भेज सकते हैं। नमस्कार।
Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate.